तो नमस्कार, कर्नल अजय सी Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 8 अगस्त सन 2023 मंगलवार। दोस्तों, आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे दलहन के प्रमुख उपज उड़द, चना, मूंग और तुअर के ऊपर, उसकी अराइवल्स पे बात करेंगे और बहुत सी ऐसी जानकारियाँ जो आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पहली बार हैं, यदि पसंद आए तो ही सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। दोस्तों, आपका अपना चैनल है जो लगभग तिरासी लाख लोगों द्वारा देखा गया है, लगभग सत्तर हज़ार के आसपास इसके रजिस्टर्ड यूजर हैं। तो दोस्तों, Ajayastromoneyguru को नंबर वन चैनल बनाने में आपका योगदान सराहनीय है, हम आपकी सराहना भी करते हैं। दोस्तों, सोमवार को सात अगस्त को हमारे आंकड़ों के अनुसार तुअर की आवक नौ दशमलव पाँच नौ प्रतिशत कम होकर पाँच सौ दस दशमलव जीरो पाँच मैट्रिक टन रही, जबकि पिछले सत्र में ये पाँच सौ चौंसठ दशमलव एक पाँच मैट्रिक टन थी, यानी पाँच सौ चौंसठ दशमलव एक पाँच के मुकाबले पाँच सौ दस दशमलव शून्य पाँच मैट्रिक टन रही, जो लगभग नौ दशमलव पाँच नौ प्रतिशत कम है। दोस्तों, यदि टोटल अराइवल की भी बात ये अलग-अलग यदि हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो अराइवल अधिक रही है वो अकोला में रही है और साथ-साथ तुअर के भावों के अंदर काफ़ी उतार चढ़ाव भी आने की संभावना बन रही है। अब चने की बात करें तो चने की आवक बढ़ गई है। प्रमुख बाजारों में चने की आवक सोमवार को ग्यारह दशमलव चार तीन प्रतिशत बढ़कर सोलह सौ अट्ठावन दशमलव एक मैट्रिक टन हो गई थी, जो पिछले सत्र में मात्र चौदह सौ अट्ठासी मैट्रिक टन थी, यानी इसके अंदर लगभग साढ़े ग्यारह प्रतिशत की बढ़त दर्ज हुई है। अगर आप उड़द की हम बात कर लें तो उड़द के, के अंदर सात अगस्त को सोमवार को उड़द, उड़द की आवक लगभग सैंतालीस दशमलव चार चार प्रतिशत बढ़कर तीन सौ इक्यानवे दशमलव नौ मैट्रिक टन हो गई है, जबकि पिछले सत्र में मात्र ये दो सौ पैंसठ दशमलव आठ मैट्रिक टन थी, यानी लगभग डेढ़ गुनी, यानी सैंतालीस दशमलव चार प्रतिशत बढ़ गई है। तो दोस्तों, ये महत्वपूर्ण होगा क्योंकि अब मसूर के ऊपर भी हम चर्चा करें, मसूर की आवक भी बाजारों में सोमवार को पिचासी दशमलव सात सात प्रतिशत बढ़कर आठ सौ छियासी दशमलव सात मैट्रिक टन हो गई है, जो पिछले सत्र में ये चार सौ सतहत्तर दशमलव तीन मैट्रिक टन थी। यदि हम मूंग की आवक की बात करें तो मूंग की आवक भी सोमवार को यानी सात अगस्त को बढ़कर उनतीस दशमलव एक पाँच प्रतिशत बढ़कर पाँच सौ सैंतीस दशमलव आठ मैट्रिक टन हुई है, जो पिछले सत्र में चार सौ सोलह दशमलव चार मैट्रिक टन थी। तो दोस्तों, ये एक महत्वपूर्ण सूचना है जो आपके लिए लाभदायक सिद्ध हो सकती है। अब हम प्रमुख बाजारों में दालों के आज के क्या भाव खुले हैं। आज देश की राजधानी दिल्ली में चने के भाव पचपन सौ पच्चीस से पचपन सौ पचास बताए जा रहे हैं और मध्य प्रदेश लाइन के, ये राजस्थान लाइन के चने के भाव दिल्ली के हैं और मध्य प्रदेश लाइन के भाव पचपन सौ पच्चीस से पचपन सौ पचास के हैं। मसूर दिल्ली में तिरसठ सौ से तिरसठ सौ पच्चीस बिक रही है और मूंग के भाव मध्य प्रदेश लाइन के अठहत्तर सौ से आठ हज़ार पच्चीस क्वालिटी अनुसार है। उत्तर प्रदेश लाइन की जो मूंग है वो सतहत्तर सौ पच्चीस से सात सात हज़ार सात सौ पचास रुपये के भाव बताए जा रहे हैं। गेहूं के भाव भी राजस्थान लाइन के दिल्ली के अंदर चौ पच्चीस सौ चालीस से पच्चीस सौ पैंतालीस बताए जा रहे हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आप तक Ajayastromoneyguru द्वारा प्रदान की जा रही है। महाराष्ट्र के सोलापुर में तुअर नई गुलाबी पिंक के भाव अट्ठासी से सौ आठ हज़ार आठ सौ से दस हज़ार चार सौ पचास रुपये बताई जा रहा है और तुअर जी आर जी दस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये बताई जा रही है। चना सोलापुर के अंदर नया मिल्क आज अड़तालीस सौ से बावन सौ पचास, यहाँ पे पचास रुपये की तेज़ी हो गई है। अन्नागिरी नया पाँच पाँच हज़ार से छप्पन सौ पचास, इसमें भी पचास की तेज़ी है। तो दोस्तों, आपको याद होगा चने पर हम लगातार अपडेट दे रहे हैं, विश्लेषण दे रहे हैं कि चने के अंदर आगे संभावना तेज़ी की ही नज़र आ रही है। यदि इसके अतिरिक्त आप हमारे चैनल पर तिलहन दलहन मसाला के अतिरिक्त कपास, गवार सीड, इनके भी विशेष अपडेट देखने के लिए आप लगातार बने रहिए। साथ साथ बेल आइकन को अवश्य पुश कीजिए ताकि हम हर सूचना आप तक सबसे पहले पहुंचा जाएं। All the very best, good luck, happy trading.